हेलो एवरीवन, देखिए अब example फिफ्टीन। देखो इससे पहले आप क्वेश्चन कर चुके हो टू पॉइंट फोर exercise का क्वेश्चन नंबर फाइव, ठीक है, इसी तरीके से था। तो इसमें एक example भी है आपके पास, ठीक है, तो ये मैं करवा देता हूँ आपको। देखो सेम वैसे ही करना है इसमें भी। देखो क्यूबिक पॉलिनोमियल है तो ऑब्वियसली ट्रायल मेथड से करेंगे हम, तो यहाँ लिखेंगे बाय ट्रायल मेथड, solution में बाय ट्रायल मेथड क्या होगा। देखो ये कितना है, माइनस का वन ट्वेंटी, यानी कि वन ट्वेंटी के फैक्टर देख लो जरा। वन ट्वेंटी के फैक्टर क्या होंगे, एक तो वन ही हो जाएगा, ठीक है, दूसरा क्या हो जाएगा, टू भी होगा, थ्री फैक्टर कैसे इससे डिवाइड करके देखते हैं ना, वन भी होगा, टू से भी डिवाइड होता है, थ्री से डिवाइड होता है होता है ऐसे ही फोर से होता है, फोर से भी हो जाएगा, फाइव से भी हो जाएगा, सिक्स से भी हो जाएगा, सेवन से नहीं होगा, ठीक है, और एट से एट से हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से हम देख लेंगे कितने फैक्टर्स बन रहे हैं, ठीक है। तो इतने बहुत है नंबर। तो देखो बाय ट्रायल मेथड हम यहाँ लिख देंगे फैक्टर ऑफ कांस्टेंट टर्म के देखते हैं ना हम, ठीक है, कांस्टेंट टर्म को इधर इसके एक्स क्यूब के कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई करते हैं, ये वन है तो उसके फैक्टर देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ तो वन ही था तो वन ट्वेंटी के फैक्टर देखेंगे। तो factor of one twenty are क्या हो गया हमारे पास, प्लस माइनस का वन, प्लस माइनस का टू, प्लस माइनस का थ्री एंड प्लस माइनस का फोर एंड सो ऑन, इस तरीके से बहुत हो जाएंगे, ठीक है, समझ रहे हो ये बात। तो हम क्या करते हैं, देखो सबसे पहले इसको पी ऑफ एक्स मान लेते हैं। यहाँ पी ऑफ एक्स कितना है हमारे पास, एक्स क्यूब माइनस का ट्वेंटी थ्री एक्स का स्क्वायर प्लस का वन फोर्टी टू एक्स और माइनस का वन ट्वेंटी। तो हम देखो सबसे पहले पुट कर लेते हैं इसमें माइनस का वन। अगर माइनस का वन पुट करेंगे तो देखो क्या होगा आपके पास, माइनस वन, एक्स की वैल्यू माइनस वन रखेंगे, ये ट्वेंटी थ्री और ये माइनस वन का स्क्वायर प्लस में ये वन फोर्टी टू और ये एक्स की वैल्यू माइनस वन और ये माइनस का वन ट्वेंटी। माइनस वन का क्यूब माइनस वन होता है, माइनस वन का स्क्वायर प्लस वन होता है, तो ये माइनस का ट्वेंटी थ्री आ जाएगा और ये माइनस का वन फोर्टी टू आ जाएगा और ये माइनस का वन ट्वेंटी आ जाएगा। तो देखो ये माइनस का ट्वेंटी फोर बन गया और यहाँ से ये minus minus plus sign which is greater, तो माइनस ये बन जाएगा आपके पास टू सिक्स और ये टू। तो ये तो देखो ये तो ज़ीरो नहीं बनता है यहाँ पर, ठीक है, माइनस माइनस प्लस होगा, sign which is greater, four और टू कितना हो गया हमारे पास सिक्स, सिक्स और टू कितना हो गया एट और ये two, two eighty six. P of minus one देखो क्या आ रहा है यहाँ पर हमारे पास, माइनस का टू एट्टी सिक्स, तो ये तो नहीं हुआ, तो यानी कि अब प्लस वन पुट करके देख लेते हैं। तो अगर प्लस का वन पुट करेंगे तो देखो क्या होगा इसमें इक्वेशन में, वन का cube minus one twenty three, one का स्क्वायर प्लस में वन फोर्टी टू और ये वन और ये माइनस का वन ट्वेंटी, तो वन का क्यूब वन माइनस में ट्वेंटी थ्री आ जाएगा, ये वन का स्क्वायर वन होता है, ये प्लस का वन फोर्टी टू और ये माइनस का वन ट्वेंटी, कितना हो जाएगा ये देखो माइनस का ये आ गया प्लस माइनस माइनस, तो ये आ गया ट्वेंटी टू माइनस का, और यहाँ से देखो प्लस माइनस माइनस ये प्लस का ट्वेंटी टू, तो देख लो ये क्या हो रहा है, ज़ीरो आ रहा है, तो यानी कि इसमें पी ऑफ वन ज़ीरो आ रहा है, तो यानी कि पी ऑफ वन अगर ज़ीरो आ रहा है तो यानी कि x equal to one put करने पे ज़ीरो आया, तो यानी कि x और ये वन इधर जाके माइनस का वन, तो यहाँ से ये पता चलता है कि x माइनस वन फैक्टर है, तो x minus one is a factor Of given P x जो पॉलिनोमियल है। ये तो चीज़ें समझते हो ना आप। देखो अगर मैं पहले से इसको एज्यूम कर लेता कि ये एक्स माइनस वन इसका फैक्टर है, तो अगर इसका एक्स माइनस वन फैक्टर है तो हम रिमाइंडर थ्योरम से क्या करते हैं, ये माइनस वन इधर जाके क्या बन जाता है प्लस वन, यानी कि एक्स की वैल्यू प्लस वन पुट करते पॉलिनोमियल में और answer क्या आता है जीरो, ठीक है ना, क्योंकि वो उसका फैक्टर है। अगर हम फैक्टर थ्योरम से ले लें तो एक लाइन ऐड हो जाती है रिमाइंडर थ्योरम में क्या, कि अगर रिमाइंडर जीरो आ रहा है तो उसका फैक्टर है। तो ऑब्वियस सी बात है अगर हम ये ऐसा मान लेते हैं कि एक्स माइनस वन उसका फैक्टर है तो ऑब्वियस सी बात है x equal to one put करने में answer क्या आना चाहिए था जीरो। तो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं उसका रिवर्स देख रहे हैं। क्या, पहले हमने वन ले लिया एक्स की वैल्यू को, पहले तो माइनस वन लिया उसमें तो जीरो आया ही नहीं, फिर वन लेके देखा तो जीरो आ रहा है। इसका मतलब अगर x equal to one पे जीरो आ रहा है तो वन इधर जाके एक्स माइनस वन बना है, तो यानी कि एक्स माइनस वन उसका क्या होगा फैक्टर होगा। ये बात समझ रहे हो या नहीं हो समझ रहे हो बताओ, ये चीज़ क्लियर होगी। इससे क्या होगा हमारे पास एक फैक्टर पता चल जाएगा हमें पॉलिनोमियल का, लेकिन तीन फैक्टर होते हैं टोटल क्यूबिक पॉलिनोमियल में, तो दो कैसे निकलते हैं वो बताओ, क्या करते हैं हम उसमें, लॉन्ग डिवीजन करते हैं, ठीक है। तो लॉन्ग डिवीजन से क्या होगा, देखो लॉन्ग डिवीजन करेंगे, देखो ये है हमारे पास x का क्यूब माइनस का ट्वेंटी थ्री एक्स का स्क्वायर प्लस में one forty two x and minus का वन ट्वेंटी। तो x minus one से इसको डिवाइड करते हैं, तो देखो आपको पता है इसकी फर्स्ट टर्म एक्स क्यूब और ये x कितना आया, x का स्क्वायर, यहाँ एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर को x minus one से मल्टीप्लाई करो, एक्स क्यूब माइनस का एक्स स्क्वायर, साइन चेंज कर दो, ये माइनस ये प्लस, ठीक है, plus minus minus sign which is greater, तो ये आ जाएगा ट्वेंटी टू एक्स स्क्वायर, ये प्लस का one forty two x and minus का वन ट्वेंटी। देखो इसको और इसको डिवाइड करेंगे तो क्या बनेगा यहाँ से माइनस का twenty two x, first term इसकी और फर्स्ट टर्म इसकी, और माइनस का ट्वेंटी टू एक्स जो है इसको मल्टीप्लाई करो एक्स माइनस वन से, तो ये कितना बन जाएगा माइनस का ट्वेंटी टू एक्स का स्क्वायर और माइनस माइनस प्लस का ये बन जाएगा ट्वेंटी टू एक्स। समझ रहे हो ना ये सब चीज़ें। फिर सब्ट्रैक्ट करो, सब्ट्रैक्ट में साइन चेंज होता है, ये प्लस का ये माइनस का, ये cancel, plus minus minus sign which is greater, तो प्लस का साइन आएगा क्योंकि वन फोर्टी टू बड़ा है, तो ये आ जाएगा वन ट्वेंटी एक्स और ये माइनस का वन ट्वेंटी, प्लस का वन ट्वेंटी एक्स और ये एक्स डिवाइड करो क्या आएगा प्लस का वन ट्वेंटी और मल्टीप्लाई करो फिर प्लस के वन ट्वेंटी को एक्स माइनस वन से, तो कितना आ जाएगा ये वन ट्वेंटी एक्स और माइनस में वन ट्वेंटी, साइन चेंज कर दो, ये प्लस का है तो ये माइनस का, ये प्लस, तो ये देखो क्या हो जाएगा, ये कैंसिल और ये भी कैंसिल, तो ये आ गया ज़ीरो, तो रिमाइंडर ज़ीरो आ गया। और हमारे पास ये है एक्स स्क्वायर माइनस में ट्वेंटी टू एक्स प्लस में वन ट्वेंटी, ये क्वोशेंट आ गया। तो इसको हम क्या करेंगे, स्प्लिटिंग the middle term से सॉल्व करेंगे। तो कैसे करेंगे स्प्लिटिंग the middle term से, तो देखो वन ट्वेंटी के फैक्टर ले लो, वन ट्वेंटी के two six zero two three दा, फिर थ्री से कर दो या टू से ही कर दो फिफ्टीन, फिर थ्री से थ्री फाइव और ये फाइव, क्या बन रहे हैं देखो ध्यान से, टू इंटू में टू इंटू में टू इंटू में थ्री इंटू में फाइव, यही बन रहे हैं, ठीक है। अब देखो ज़रा टू टू ज़ा फोर एंड फोर टू ज़ा एट एंड फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन और एट वन ट्वेंटी तो होते हैं मल्टीप्लाई करके, लेकिन ये प्लस माइनस करने से ट्वेंटी टू नहीं बनते, ठीक है ना। तो इसमें हम ये कर सकते हैं, देखो फाइव टू ज़ा टेन एंड टू टू ज़ा फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, हाँ ये कर सकते हैं। देखो टेन इंटू में ट्वेल्व मल्टीप्लाई करके वन ट्वेंटी आता है और प्लस माइनस करें अगर तो माइनस का ट्वेंटी टू आएगा, मतलब माइनस का टेन और माइनस का ट्वेल्व करें तो माइनस का ट्वेंटी टू बनता है। तो इस तरीके से कर सकते हैं हम इसमें। तो देखो एक्स स्क्वायर माइनस का टेन एक्स एंड माइनस का ट्वेल्व एक्स इस तरीके से लिखें, और ये प्लस का वन ट्वेंटी, यहाँ से x common x minus ten आ गया, यहाँ से भी एक्स माइनस टेन लिखेंगे अगर हम, तो यहाँ से क्या कॉमन लें माइनस का ट्वेल्व, ताकि ये मल्टीप्लाई करके ऊपर यही सेम टर्म बन जाए, ठीक है। तो ये देखो एक्स माइनस टेन दोनों में आ रहा है और ये एक्स माइनस का ट्वेल्व आ गया। क्या इतनी बात क्लियर है या नहीं है बताओ। तो यहाँ से अब हमारे पास तीन फैक्टर क्या आ गए, देखो एक्स माइनस वन ये तो था ही, और दो यहाँ से आ गए, एक्स माइनस का टेन और ये एक्स माइनस का ट्वेल्व। क्या इतनी बात क्लियर है? तो ये तीन फैक्टर आ गए हमारे पास गिवन पॉलिनोमियल के। तो ये example फिफ्टीन था आपके पास एनसीईआरटी की बुक में, ठीक है। तो important है इसलिए मैंने करवा दिया आपको, ठीक है। लेकिन देखो सेम ही था जैसा हमारे पास exercise टू पॉइंट फोर में क्वेश्चन नंबर फाइव था, वैसा ही था बिल्कुल। क्लियर? ओके जी, thank you.